जय महाकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel extra knowledge in Hindi में। मैं आज आप लोग के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हूँ। जी हाँ, आज का जो मेरा वीडियो है एसएसबी कांस्टेबल ट्रेड्समैन, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, कुक, वाटर कैरियर और स्वीपर वालों के एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहे थे क्योंकि इनके फिजिकल अभी स्टार्ट नहीं हुए थे। फिजिकल आप लोग के वेटनरी और इसके अलावा बार्बर और कुछ ट्रेडों के फिजिकल यहाँ पे स्टार्ट हो चुके थे, लेकिन मैंने आप लोगों को जानकारी दी थी कि चार, तीन या चार तारीख को आप लोग के एडमिट कार्ड यहाँ पे अपलोड हो जाएंगे और 10 से 15 के बीच में आप लोग के फिजिकल यहाँ पे स्टार्ट होंगे। तो आप लोग को पता होना चाहिए 13 फरवरी 2023 से आप लोग के यहाँ पे फिजिकल स्टार्ट हैं और एडमिट कार्ड आप लोग के डाउनलोड हो रहे हैं। यदि आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया है कुक से, स्वीपर से और वाटर कैरियर से, अब एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रहे हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में बच्चों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही है और इसकी वजह से बच्चे बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हैं। तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक देखेंगे। सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आप लोगों को मैंने लिंक दिया हुआ है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को लिंक दिया है, ठीक है। उस लिंक पे क्लिक करके आप लोग भर्ती देखो पे आ जाएंगे। डायरेक्ट भी आ सकते हैं, लिंक पे क्लिक करके भी आप लोग आ सकते हैं। यहाँ पे आप लोग को एडमिट कार्ड डाउनलोड से रिलेटेड लिंक आप लोग को मिल जाएगा। इससे पहले मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डॉक्यूमेंट है और फिजिकल। फिजिकल में क्या होने वाला है ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। सिर्फ और सिर्फ एडमिट कार्ड आने से ही काम नहीं चलने वाला है। जी हाँ, आप लोग देख लेंगे आप लोग की हाइट, वेट, चेस्ट वगैरह आप लोग की क्या ली जाती है। हाइट यहाँ पे आप लोग की कम ली जाती है, आप लोग को पता होना चाहिए। जनरल ओबीसी एससी से आप लोग हैं तो एक सौ सड़सठ पॉइंट पाँच सेंटीमीटर मेल कैंडिडेट की यहाँ पे हाइट है, चेस्ट 78 और 83 फीमेल कैंडिडेट की 157 यहाँ पे सेंटीमीटर यहाँ पे हाइट ली जाती है। एसटी से हैं मेल कैंडिडेट एक सौ बासठ पॉइंट पाँच और चेस्ट 76 और 81 रहती है और फीमेल की हाइट यहाँ पे 150 सेंटीमीटर यहाँ पे रहती है, ठीक है। इसी प्रकार से आप लोग Garhwali, Kumaoni, Dogra, Maratha, north east state, Jammu Kashmir, Leh Ladakh वगैरह से आप लोग आते हैं तो मेल कैंडिडेट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, फीमेल कैंडिडेट एक सौ पचपन सेंटीमीटर और मेल कैंडिडेट की चेस्ट 78 और 5 सेंटीमीटर का फुलाव देखा जाए, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और इसके अलावा आप लोग को नीचे आना, नीचे आने के बाद आप लोग को रनिंग की भी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। यहाँ पे 4.8 किलोमीटर मेल कैंडिडेट 24 मिनट का टाइम लेना है और फीमेल कैंडिडेट को 2.4 किलोमीटर 18 मिनट का टाइम आप लोग को यहाँ पे मिलता है, ठीक है। इससे ज़्यादा समय आप लोग को नहीं मिलेगा। और इसी में आप लोग को सबसे नीचे आना है। नीचे आने के बाद मैं आप लोग को क्लियर कर दूं, यहाँ पे मैंने आप लोग देखेंगे इंपॉर्टेंट लिंक्स में फोर्थ नंबर पे एडमिट कार्ड डाउनलोड लिंक दिया हुआ है। तो क्लिक here पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे आप लोग का इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा एसएसबी की वेबसाइट का, ठीक है। डायरेक्ट भी आप लोग जा सकते हैं, लेकिन डायरेक्ट आने में आप लोग को प्रॉब्लम होगी, तो भर्ती देखो पे हो करके आप लोग यहाँ पे क्लिक करके आप लोग आएंगे तो ईजिली यहाँ पे आप लोग आ जाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, एडमिट कार्ड आप लोग के डाउनलोड हो रहे हैं। इस प्रकार के कंफ्यूजन में आप लोग ना रहें कि किसी के एडमिट कार्ड बाद में आने वाले, सभी के एडमिट कार्ड यहाँ पे आ चुके हैं क्योंकि 13 फरवरी 2023 से ही आप लोग के फिजिकल यहाँ पे स्टार्ट हो रहे हैं। जो भी बचे हुए ट्रेड थे और जो प्रीवियस के ट्रेड चल रहे हैं उनके भी फिजिकल यहाँ पे कुछ सेंटरों में आप लोग के चलते रहेंगे।
तो चलिए यहाँ पे आप लोग को मैं बता दूं कैसे आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे। तो देखिए रजिस्ट्रेशन आईडी आप लोग के पास होगा, जब आप लोगों ने फॉर्म अप्लाई किया होगा तो उस फॉर्म पे आप लोग का रजिस्ट्रेशन आईडी लिखा हुआ, उस रजिस्ट्रेशन आईडी को आप लोग ठीक ठीक भरिए। और पासवर्ड यदि आप लोग भूल गए, याद है आप लोग को, तो वो पासवर्ड आप लोग यहाँ पे डालेंगे। और मैं आप लोग को बता दूँ, पासवर्ड यदि आप लोग भूल चुके हैं तो आप लोग अपने मोबाइल पे सर्च कर सकते हैं। यदि आप लोग का मोबाइल वही है जो आप लोग पहले यूज़ करते आए हैं, वही नंबर है, वही मोबाइल है, तो आप लोग उस पर सर्च करेंगे जब एसएसबी लिख करके, तो आप लोग को वो मैसेज आप लोग को मिल जाएगा जिसमें कि रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आप लोग को दिया होगा। वो रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड डाल के ये कैप्चा आप लोग डालेंगे। जी हाँ, कैपिटल में लिखा है, जैसे भी लिखा है आप लोग इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। ये जो कैप्चा है इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे। यहाँ पे आप लोग देखेंगे ये जो दिखा रहा है O R P N H H, ये कैपिटल में है, ठीक है। तो कैपिटल में ही आप लोगों को यहाँ पे लिखना है, स्मॉल लेटर में आप लोग नहीं लिखेंगे। जैसे मैं यहाँ पे कैपिटल में लिख रहा हूँ, ठीक है, और ये आप लोग का स्मॉल लेटर होता है, जैसे ये आप लोग का स्मॉल हो गया, ठीक है, स्मॉल ये एंटर करेगा ही नहीं। तो आप लोग को इस प्रकार से कैप्चा डाल करके यहाँ पे आप लोग को लॉग इन कर लेना है। उसके बाद आप लोग का एडमिट कार्ड वाला पेज ओपन हो जाएगा। यदि आप लोग को रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड पता है, मैसेज या फिर आप लोग मेल चेक कीजिए, मेल पे भी आप लोग सर्च कर सकते हैं एसएसबी। जी हाँ, आप एसएसबी रजिस्ट्रेशन सर्च करेंगे या फिर आप लोग एसएसबी सर्च करेंगे तो आप लोगों ने जो भी फॉर्म अप्लाई किए होंगे उसके रिलेटेड आप लोग को जानकारी मिल जाएगी। उसमें आप लोग ट्रेड्समैन वाला पेज ओपन करके आप लोग देख सकते हैं मेल और पासवर्ड को, ठीक है। पता चलता है ठीक है, नहीं पता चलता है तो भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। रजिस्ट्रेशन आईडी आप लोग को पता है, मैंने आप लोग को बताया है, तो आप लोग पासवर्ड नहीं पता तो फॉरगेट पासवर्ड पे आप लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप लोग का एक पेज ओपन होगा जहां से कि आप लोग को अपना पासवर्ड पता चल जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन आईडी पता है तभी आप लोग ये वाला पेज ओपन करेंगे, ठीक है। रजिस्ट्रेशन आईडी डालेंगे, जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, जो भी आप लोग की डेट ऑफ बर्थ है। इसके बाद आप लोग को यहाँ पे जो कैप्चा दिया गया है सेम टू सेम कैप्चा आप लोग को यहाँ पे उतार देना है। उतारने के बाद आप लोग यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद बच्चों को ये प्रॉब्लम आ रही है, please enter correct text box in the show, ठीक है, करेक्ट टेक्स्ट बॉक्स, या फिर आप लोग को मैसेज आ रहा है कि आपने जो registration ID date of birth डाला है वो इनवैलिड है, ठीक है। इस प्रकार के मैसेजेस आप लोग को आ रहे हैं। इसके अलावा मैं आप लोग को बता दूं, यदि आप लोग एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे हैं, भर्ती देखो पे जा करके आप लोग लिंक पे क्लिक करके आप लोग यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ आने के बाद आप लोग देखेंगे फॉरगेट पासवर्ड करने पे उस प्रकार के आप लोग को कई प्रकार की एरर्स आ रही है, ठीक है। चलिए यहाँ पे आप लोग अपना रजिस्ट्रेशन आईडी भी भूल चुके हैं, पासवर्ड भी भूल गए हैं, रजिस्ट्रेशन आईडी भी भूल गए, तो आप लोग इस पर क्लिक करेंगे।
फॉरगेट रजिस्ट्रेशन आईडी पे आप लोग क्लिक करेंगे तो इससे आप लोग को रजिस्ट्रेशन आईडी भी पता चल जाता है और इससे आप लोग पासवर्ड भी पता चल जाता है। आप लोग देखेंगे forget registration ID and password, तो फॉरगेट रजिस्ट्रेशन आईडी पे क्लिक करने पे आप लोग को दोनों चीज़ मिल जाएंगी। तो आप लोग को ये पता होना चाहिए कि आप लोगों ने किस पोस्ट के लिए अप्लाई किया था, वो आप लोग लिखेंगे। मोबाइल नंबर आप लोग का वही होना चाहिए जो आप लोगों ने फॉर्म भरने के समय डाला था, ठीक है, तभी आप लोग का निकल पाएगा। इसके अलावा मैं आप लोग बताऊं तो डेट ऑफ बर्थ जो भी है वो डेट ऑफ बर्थ आप लोग यहाँ पे डालेंगे। अपनी डेट ऑफ बर्थ को आप लोग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। जी हाँ, जो भी आप लोग की टेंथ की सर्टिफिकेट रही होगी उसी के अनुसार आप लोगों ने डेट ऑफ बर्थ डाला होगा। इसके बाद जो ये कैप्चा दिया गया है, ये कैप्चा आप लोग को सेम टू सेम यहाँ पे लिख देना है, किसी प्रकार से आप लोग मिस्टेक नहीं करेंगे। ये लिखने के बाद आप लोग सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद मैं आप लोग को बता दूँ, यहाँ भी बच्चों को एरर देखने को मिली है, इनवैलिड मोबाइल नंबर और date of birth wrong post. तो देखिए मैंने यहाँ पे गलत एंटर करा था। तो यदि आप लोगों ने मोबाइल नंबर या फिर date of birth, date of birth तो आप लोग की हाई स्कूल के सर्टिफिकेट की वही होगी, मोबाइल नंबर आप लोग गलत भर रहे होंगे। यदि आप लोग का मोबाइल नंबर वही है, सेम है, फिर भी इस प्रकार का एरर आ रहा है तो ये मान के चलिए ये अभी जो है ये वेबसाइट की एरर है और कल से ही, कल शाम से ही आप लोग के एडमिट कार्ड डाउनलोड होने शुरू हुए हैं। तो आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना होगा, जी हाँ, थोड़ा सा वेट करना होगा। जो भी प्रोसेस चल रहा है प्रोसेस कंप्लीट होगा तो आप लोगों के यहाँ पे एडमिट कार्ड डाउनलोड होने लगेंगे। यदि आप लोग सब कुछ ठीक ठाक डाल रहे हैं, यानी कि मोबाइल नंबर आपका वही होना चाहिए जो कि 2020 में आप लोगों ने फॉर्म भरते समय डाला था, डेट ऑफ बर्थ आप लोग का वही होना चाहिए और ये जिस पोस्ट के लिए आप लोगों ने अप्लाई किया था वही पोस्ट आप लोग को सेलेक्ट करनी है, तभी आप लोग के एडमिट कार्ड डाउनलोड होंगे। और समय लगेगा, प्रोसेस चल रहा है, बहुत ही जल्द इसको आप लोग को जो भी समस्या है इसे दूर किया जाएगा, क्योंकि कल शाम से ही आप लोग के एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रहे हैं। तो परेशान आप लोग ना हो, जो भी चीज़ें आप लोगों से बताई गई है आप लोग सही सही डालिए और आप लोग ट्राई करते रहिए। जी हाँ, ट्राई करते रहिए, मुझे जैसी जानकारी मिलेगी मैं आप लोग को इन्फॉर्म कर दूंगा, बट आप लोग ट्राई करते रहिए। कुछ समय, कुछ समय के बाद आप लोग के जैसे ही प्रोसेस यहाँ पे वेबसाइट ठीक हो जाएगी, आप लोग के एडमिट कार्ड डाउनलोड होने लगेंगे और किसी प्रकार की ये प्रॉब्लम नहीं है, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखिएगा। और कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जिसकी वजह से आप लोग के एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहे हैं, लेकिन जो भी डाटा है वो डाटा आप लोग बिल्कुल सही डालेंगे, इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखेंगे। जैसे कि आप लोग का फॉरगेट पासवर्ड है, ठीक है, फॉरगेट पासवर्ड पे आप लोग क्लिक करते हैं तो रजिस्ट्रेशन आईडी वही डालिएगा जो आप लोग के प्रिंट आउट पे लिखा हुआ है, डेट ऑफ बर्थ आपकी जो टेंथ के मार्कशीट में होगी वही आप लोग लिखेंगे, तभी आप लोग का डाउनलोड होगा। और ये कैप्चा डाल करके इसी तरीके से तो वेट कीजिए, वेबसाइट की एरर है, जब तक वेबसाइट ठीक नहीं होगी, और ये वेबसाइट डिपार्टमेंट की तरफ से ही ठीक होगी, डिपार्टमेंट का वर्क चल रहा है, जैसे ही प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा उनका आप लोग का वेबसाइट ठीक हो जाएगी, आप लोग के एडमिट कार्ड डाउनलोड होने लगेंगे। जो भी आप लोग का फॉरगेट फॉरगेट पासवर्ड और फॉरगेट आईडी को लेकर के प्रॉब्लम आ रही है वो प्रॉब्लम दूर हो जाएगी और आप लोग के भी एडमिट कार्ड डाउनलोड होने लगेंगे। तो आप लोग तैयारी में लग जाइए, वेट कीजिए, ट्राई करते रहिए। आने वाले समय में आप लोग को और भी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी। बट अभी मैं आप लोगों से विदा लेना चाहूँगा। जांच पर लिखूंगा, यदि चैनल पर चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, बेल आइकन बटन जरूर ताकि इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट एंड इन्फॉर्मेटिव आपको खिलाते हो। Thank you, see next time.